Hi students, welcome to episode 75 of CAPS. इन दिनों CAPS के episode में मैं हर बार कुछ ना कुछ नई टेक्निक, नए तरीके आपको बता रहा हूँ ताकि इस lockdown के पीरियड में भी स्टूडेंट्स कुछ ना कुछ अपने ऊपर वर्क करते रहें और अपनी स्किल्स को एनहांस करते रहें, क्योंकि बहुत ज़रूरी है इस पीरियड में भी जब आप सोशल डिस्टेंसिंग को मेंटेन कर रहे हैं, आप अपने फ्रेंड से डिस्कनेक्टेड हैं, टीचर से फिजिकली डिस्कनेक्टेड हैं। I am sure कि आप मोबाइल फ़ोन्स पे, व्हाट्सएप पे किसी ना किसी तरीके से अपने टीचर्स और फ्रेंड्स से कनेक्टेड होंगे, भले ही सोशल डिस्टेंसिंग है, फिजिकल डिस्कनेक्शन है, बट मेंटली और इमोशनली आप सबसे कनेक्टेड होंगे। लेकिन इसी बीच में मुझे एक और तरीका मिला है जो मैं आपसे शेयर करने जा रहा हूँ, जो आपकी स्किल्स को बहुत अच्छे से एनहांस करेगा, क्योंकि आप फिजिकली किसी के साथ कनेक्टेड नहीं है। रेयरली कुछ स्टूडेंट्स वीडियो कॉल पे कनेक्ट होते हैं या ऑनलाइन क्लासेस में स्टूडेंट्स जुड़े हुए हैं या वीडियो क्लासेस में स्टूडेंट टीचर्स के साथ जुड़े हैं, लेकिन फिजिकल कनेक्शन इस वक्त नहीं है। तो इस पीरियड में एक और तरीका है, क्योंकि हमारा जो ब्रेन, हम बात करें जब हम फिजिकली किसी से कनेक्ट नहीं होते, थ्री डायमेंशनली फिजिकल कनेक्शन अगर नहीं होता है, तो in that particular situation brain की एक स्लीप स्टेट बिल्ड होती जाती है, जिसमें आप लगातार सिर्फ अपने फैमिली मेम्बर्स को ही देखते हो, अपने घर में ही रहते हो, वही चीज़ें आपको दिखाई देती हैं, और टीवी पे ऑडियो विजुअल फॉर्मेट में या किसी भी तरीके से आप पढ़ाई कर रहे हो, there is one way out by which आप अपनी मेमोरी को, अपने कॉन्फिडेंस को, अपने एकेडमिक लेवल के ऊपर सभी स्किल्स को काफ़ी हद तक एम्पलीफाई कर सकते हो। कैसे करेंगे उसका सीधा सा एक बेसिक फंडा है, that is teach yourself. Teach yourself नाम से ये समझ में आता है कि अपने आप को पढ़ाना, but it is not so simple. Teach yourself doesn't only mean कि आप अपने आप को पढ़ाएं। मैं एक छोटी सी एक्सरसाइज या एक मेथडोलॉजी बता रहा हूँ, जिस मेथडोलॉजी को आप ऑलमोस्ट डेली या ऑल्टरनेट डे फिक्स कर लीजिए, मंडे, वेडनेसडे, फ्राइडे या ट्यूसडे, थर्सडे, सैटरडे इसको इम्प्लीमेंट करेंगे। सो, अगर आप half an hour to one hour भी इस एक्टिविटी पे देते हैं, क्योंकि अभी स्टूडेंट्स के पास टाइम है, आप जब तक lockdown है, आपके इंस्टीट्यूट की या स्कूल की क्लासेस शुरू नहीं होती, मुझे लगता है एक या दो महीने आपको मिल जाएंगे, क्योंकि एजुकेशनल इंस्टीट्यूट में, स्कूल्स में, कोचिंग में क्लासेस शुरू होने में अभी थोड़ा टाइम लग सकता है। सो इस पीरियड के अंदर आप ये एक्सरसाइज या ये एक्टिविटी करेंगे तो I am sure कि आपका brain compare to previous year या compare to previous year academics काफ़ी अच्छे लेवल पे एलिवेट होगा। इस चीज़ को मैंने अप्लाई भी किया, प्रैक्टिकली कहूँ तो कुछ स्टूडेंट्स को समझाया, उन स्टूडेंट्स ने इस चीज़ को यूज़ करा, फीडबैक दिए, जनरल लेवल के ऊपर अच्छे आउटकम आए। So this somehow going to certainly give you at least twenty to twenty five percent enhancement in your overall academic skills. तो बात करते हैं कि ये चीज़ क्या है। When we talk about teach yourself, तो अगर मान लीजिए मैं आज क्लास में पढ़ा रहा हूँ, मेरे पास बोर्ड है, बोर्ड पे लिखूंगा, जो स्टूडेंट्स मेरे सामने क्लास में हैं उन्हें मैं समझाऊंगा, उन्हें मैं पढ़ाऊंगा।
अगर आज से मैं 20 साल पहले चले जाता हूँ तो मैं कैसे पढ़ाया करता था। टेबल पे मेरे पास कुछ पेपर्स होते थे, टेबल के चारों तरफ आठ या दस स्टूडेंट्स बैठे होते थे और इंस्टीड ऑफ वाइट बोर्ड या ब्लैक बोर्ड और यूजिंग चॉक और मार्कर, पेपर के ऊपर मैं पेन से लिखता था और समझाता था सारे स्टूडेंट्स को। फिर समझाने के बाद उन पेपर्स की फ़ोटोकॉपी के लिए वो जाते थे, फ़ोटोकॉपी होके आती थी और स्टूडेंट्स में वो पेपर डिस्ट्रीब्यूट हो जाते थे as notes. Now the point is कि अब आपको क्या करना है। आपके पास घर में कोई नहीं है, लेकिन अगर आपने किसी भी दिन कुछ चीज़ें पढ़ी हैं, आप थ्योरी भी पढ़ते हैं, क्वेश्चंस भी पढ़ते हैं, एग्जाम्पल्स भी पढ़ते हैं, मैं यहाँ रेफ़र करूँगा कि आप CAPS का जो ये अभी 75 episode देख रहे हैं, जो CAPS का फर्स्ट episode था जिसमें मैंने बताया था कि किस तरीके से सॉल्ड एग्जाम्पल को पढ़ना है, what is the correct way to study for JEE और NEET, उस episode को देखें, समझें। और अगर आपका देखा हुआ है तो उस episode के मेथड से हर टॉपिक को पढ़ें, एक टॉपिक की थ्योरी कवर करें, उस टॉपिक के एग्जांपल्स कवर करें, सारी चीज़ें समझ लें और फिर उसको रात को रिव्यू करके सो जाएं। लाइक आपने ये अगर एक्टिविटी मंडे करी है तो ट्यूसडे को आपको क्या करना है, आपको एक टाइम ऐसा निकालना है, मॉर्निंग आवर्स हो तो अच्छा है, एक घंटे का टाइम निकालिए। कल आपने जो भी कॉन्सेप्ट पढ़ा था, चाहे आपने क्लास में पढ़ा, नोट्स बनाए, उसके एग्जाम्पल्स पढ़े, CAPS वन वाले मेथड से स्टडी किया, चाहे वो कल किया पिछले तीन दिन में किया, उस टॉपिक को आज सुबह एक घंटा आपको एक वर्चुअल कैरेक्टर को टीच करना है, ऐसा कैरेक्टर जो एक्चुअली एग्जिस्ट करता ही नहीं है, it is a non existing character. आप अपनी स्टडी चेयर टेबल पे बैठ जाइए, हम, हम ये मान के चलिए कि आपके पास में कोई बैठा है, एक्चुअली कोई नहीं है, कोई बैठा है, और अब आपने जो पढ़ा है उस चैप्टर को आपको उसको पढ़ाना है। उसको पढ़ाने के लिए आप ये मान के चलिएगा एक साइकोलॉजी बिल्ड करनी पड़ेगी कि अगर आप इलेवेंथ क्लास में हैं तो आपके पास में जो कैरेक्टर बैठा है वो एट्थ या नाइन्थ क्लास का है, तो एट्थ या नाइन्थ क्लास के स्टूडेंट को आपको उसके लेवल पे आके जो चीज़ आपने पिछले दो या तीन दिन में पढ़ी है उसको समझानी है, क्योंकि आप भी जानते हैं आप एट्थ नाइन्थ टेंथ कवर करके आए हैं और उसके बाद आप इलेवेंथ में या ट्वेल्थ में, तो अपने से दो साल पीछे चले जाइए और उस स्टूडेंट की जितनी नॉलेज है उस नॉलेज को मान के आप ये मान के चलिए आपको एक वर्चुअल कैरेक्टर को ट्यूशन देनी है और उसे एक घंटा वो टॉपिक पढ़ाइए फिजिकली लिटरली मान के, क्योंकि अभी भी आपके पास कोई है नहीं, आप सराउंडिंग में ब्लैंक हैं। सो प्रैक्टिकली मैं ये कहूँगा विद दिस मेथड आप अज्यूम कीजिए कैरेक्टर आपके पास आप पढ़ाना शुरू कीजिए तो आप रिकॉल करेंगे, आप रिकलेक्ट करेंगे कि अगर नाइन्थ या टेंथ के बच्चे को या एट्थ या नाइन्थ के बच्चे को आपको ये कॉन्सेप्ट जो आपने पढ़ा है वो समझाना है तो कौन कौन सी चीज़ें उसको आती होंगी, कौन कौन सी चीज़ों से आप को रिलेट करेंगे, कनेक्ट करेंगे, वो वर्चुअल टीचिंग करनी है आपको। I can say teach yourself is indirectly meaning a virtual teaching.
Uh, this is a kind of teaching which is uh, not to a actual physical human being, it is a virtual character जो आपसे दो साल छोटा है, उसको पूरा चैप्टर समझाना है। इस इन बिटवीन अगर आपको कहीं पे भी लगता है कोई चीज़ भूल गए हैं तो आप इमीडिएटली उस एक्टिविटी को पॉज करें, वर्चुअल कैरेक्टर को बैठे रहने दीजिए और वापस से अपने नोट्स रेफर कीजिए, देखिए क्या भूल गए थे, फिर उसको कंटिन्यूटी में कीजिए, पेपर पे लिखिए। जो मैं एग्जांपल बता रहा था कि मैं टेबल पे पढ़ाता था, पेपर पे लिखता था और चारों तरफ स्टूडेंट्स नोट करते थे, उसी तरह से या चारों तरफ से स्टूडेंट्स देखते थे, समझते थे, फिर उन नोट्स की कॉपी दी जाती थी बच्चों को। आप ये मानिए कि आप ट्यूशन दे रहे हैं उस दो साल छोटे वर्चुअल कैरेक्टर को जो नॉन एग्जिस्टिंग कैरेक्टर है और उसको समझाने की कोशिश कर रहे हैं। आप अगर एक घंटा ये एक्टिविटी ऑल्टरनेट डेज में करेंगे, आप देखिए आपके ब्रेन का understanding level, I am very sure जो भी स्टूडेंट, जो भी व्यूअर इस वीडियो को देख रहे हैं वो इसका कोर सिग्निफिकेंस समझ गए होंगे कि इस एक्टिविटी से उनको क्या फ़ायदा होने वाला है। जब हम किसी को समझाने की कोशिश करते हैं, अगर ये इमेजिनेशन बना के ऑनेस्टली करेंगे, क्योंकि lockdown का टाइम है, आपके पास टाइम अवेलेबल है और आराम से ये काम किया जा सकता है। इवन वो सभी स्टूडेंट जो JEE मेन या NEET 2020 के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, इस तरीके से रिवीजन की कोशिश कीजिए, क्योंकि वो स्टूडेंट ट्वेल्थ या ट्वेल्थ पास हैं, वो टेंथ पास स्टूडेंट या इलेवंथ पास स्टूडेंट को उस लेवल पर समझाने की कोशिश करें नॉन एग्जिस्टिंग करेक्टर को। आप देखिए कि आपकी विद इन नेक्स्ट वन मंथ आपकी ओवरऑल स्किल्स कितना ज़बरदस्त इंप्रूव होती हैं, क्योंकि अगर आप किसी को एक्सप्लेन करने की पावर डेवलप कर लेते हैं तो आपकी अंडरस्टैंडिंग कई गुना मल्टीफोल्ड इंक्रीज हो जाती है। तो आई स्ट्रांगली रिकमेंड कि इस एक्टिविटी को आप रेगुलर बेसिस पे करते रहें। टीच योरसेल्फ और indirectly we can call it virtual teaching. Do not ignore this fact, क्योंकि ये एक ऐसा एक्सपेरिमेंटेड फैक्ट है जो आपकी ओवरऑल जितनी भी आपका नर्वस सिस्टम में चीज़ें हैं जो पुरानी आपने पढ़ी हैं और आप जो नहीं जा रहे हैं उनके बीच के सारे लिंक्स को रीओपन करेगा जब आप फिजिकली सोच के पढ़ाएंगे कि आपसे दो साल छोटा कैंडिडेट, एक नॉन एग्जिस्टिंग कैंडिडेट वहाँ पे बैठा है। सो आई एम श्योर आपको मेरा, मेरी बातों का क्रक्स समझ में आ गया होगा, because what I have explained, I may fall short of words, but I am sure I have communicated my feelings to all of you, what actually is the activity, what actually is the technique by which you will be able to empower yourself at an extraordinary level. Wish you all the best.